नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, अगर आप 25-30 लगा करके एक घर बनवाएं और घर बनाने के जस्ट बाद दोस्तों आपको पता चले कि ये घर तो रहने लायक है ही नहीं, आपके दिल पे क्या गुजरेगा। जी हाँ दोस्तों, ये जो घर देख रहे हैं ना, इसमें कुछ ऐसा ही सिचुएशन आ गया है। तो चलिए आपको पूरी चीज़ें दिखाता हूं दोस्तों। ये घर को बनाने में काफ़ी अच्छा खासा खर्चा किया गया था, लेकिन आप देखेंगे कि घर के बिल्कुल जस्ट बगल में एक तालाब है, ठीक है। ये तालाब है और तालाब का पानी सीधे तौर पे दोस्तों घर में एंटर कर रहा है। तो पूरा माजरा क्या है, या फिर आप भी ऐसे जगह में रहते हैं जहाँ पे वाटर लेवल काफ़ी ऊपर में है, या फिर कोई वाटर बॉडीज़ यानी कि नदी, नाला, कोई कोई झरना या फिर दोस्तों तालाब आपके घर के आसपास है, या फिर दोस्तों ऐसे जगह पे आप घर बनवाए हैं जहाँ पे बरसात के दिनों में पानी जमा होने की समस्या रहती है, तो इस चीज़ से आप दोस्तों यहाँ पे बहुत कुछ सीख कर जाने वाले हैं। ये जो घर है बिल्कुल आप देख सकते हैं चारों तरफ से कंक्रीटिंग करवाया गया, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों ये चूंकि तालाब के बगल में बनाया गया घर, तो दोस्तों तालाब में जो पानी का लेवल है, हमेशा आपको पहले तो सर्वे करना होगा कि ये मैक्सिमम कितना ऊपर तक जाता है। जितना ऊपर तक दोस्तों पानी आपका जाए उसके लेवल से आपको घर बनवाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या किया गया दोस्तों कि एक जो आप बेसमेंट देख रहे हैं, यहाँ पे बेसमेंट देख रहे हैं, इसको पार्किंग कह सकते हैं, लेकिन इसमें बिल्कुल पानी भरा हुआ है। अगर दोस्तों यहाँ पे रूम्स भी बने हुए होते तो वो भी बर्बाद हो चुके होते। पानी, चलिए मैं ये देखिए पानी दोस्तों आपको दिख गया होगा कि पानी भरे हुए। अब दोस्तों पानी लगने के कारण के साथ साथ इसका जो सॉल्यूशन है वो भी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले आप तक वीडियोज पहुंचाने का। यहाँ देख सकते हैं बिल्कुल पानी भरा हुआ है और ये कोई बरसात का पानी नहीं है, बल्कि ये तालाब से आया हुआ पानी है। तो नियम ये कहता है दोस्तों कि ऐसे जगह पे रिटेनिंग वॉल देना चाहिए। बाकायदा यहाँ पे रिटेनिंग वॉल दिया भी गया। रिटेनिंग वॉल क्या होता है वो बता देता हूँ शॉर्ट में। दोस्तों ये नॉर्मल दीवार के बजाय दोस्तों चार इंच का जो है वो ढलाई किया जाता है, आठ एम एम दस एम एम का सरिया लगा करके ढलाई किया जाता है। तो ये ढलाई भी किया गया है दोस्तों। और एक चीज़ मैं बताऊंगा कि जो ढलाई वाला पार्ट है उसके बाहर में जो ब्रिक वर्क किया गया था पाँच इंच का, वो दोस्तों एक्चुअल में अंदर होना चाहिए था। ढलाई वाला पार्ट बाहर रखिए और ब्रिक वर्क वाला पार्ट अंदर रखिएगा तो आपका ईंट कभी भी पानी के संपर्क में नहीं आएगा और ढलाई को पानी से किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। तो दोनों चीज़ें इसमें बची रहेंगी दोस्तों। तो ये चीज़ें हो गई। चलिए रिटेनिंग वॉल दिया गया मतलब कि दीवार तरफ से पानी नहीं आएगा। नीचे की बात कर लेते हैं तो नीचे भी दोस्तों जो है वो आरसीसी किया गया है, आठ एम एम का सरिया डाल करके ढलाई किया गया है। तो नीचे से भी दोस्तों पानी आने का कोई संभावना नहीं है।
जो ब्रिक वर्क बाहर की तरफ से किया गया है दोस्तों, तो वो ब्रिक वर्क तो अलाउ कर रहा होगा पानी को, लेकिन रिटेनिंग वॉल दोस्तों पानी को घर के अंदर नहीं आने दे रहा। बस यही दिक्कत है कि आपका ब्रिक वर्क जल्दी खराब होगा। लेकिन दोस्तों ये वाला जो स्पॉट देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ जो ब्लैक कलर का पेंट किया गया है, यही जगह आइडेंटिफाई किया गया है। इधर से ही दोस्तों पानी जो है वो इस वाले बेसमेंट में आ रहा है और उसका कारण बिल्कुल साफ है कि चूंकि जो रिटेनिंग वॉल है दोस्तों, आप देख सकते हैं कि बेसमेंट के बिल्कुल चार दीवारी जो बनाया गया है, ये बेसमेंट के चारों तरफ से दोस्तों दीवार बना दिया गया रिटेनिंग वॉल, जो कि पानी को अपने अंदर अलाउ नहीं कर रहा है। नीचे से भी दोस्तों आरसीसी होने की वजह से अलाउ नहीं हो रहा है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो है वो बेसमेंट में जाने का जो रास्ता दिया गया है, जो रैंप दिया गया है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं कि मिस्त्री ने बहुत बड़ी मिस्टेक की है और यहाँ पे देखेंगे तो नॉर्मल दीवार दे दिया गया है, जो कि खासा गलत है। तो अब दोस्तों पानी को तो ये समझ नहीं है कि कहाँ से आपका घर स्टार्ट है और कहाँ से आपका एंट्री स्टार्ट है। वो तो दोस्तों जहाँ पे उसके लेवल में आएगा वो तो पानी अपना रास्ता बना ही लेगा। तो इस तरह से दोस्तों एक छोटा सा गलती किया गया है कि तालाब जो बनाया गया है, ठीक है, उसके बगल में जो घर है उसमें रिटेनिंग वॉल जहाँ जहाँ पे आपका दीवार है दोस्तों, हर जगह आपको जो है वो तालाब के लेवल से ऊपर तक दोस्तों रिटेनिंग वॉल देनी होगी, चाहे वो आपके काम का चीज़ हो चाहे वो आपके काम का चीज़ नहीं हो। क्योंकि यहाँ पे एंट्रेंस में सोचा गया है दोस्तों, एंट्रेंस में क्या है रिटेनिंग वॉल देना, लेकिन लेवल तो वही है दोस्तों, और यही कारण है आप देख सकते हैं कि यहाँ से परेशानी से जूझना पड़ रहा है। तो अब इस जो एंट्रेंस पॉइंट है बस उसको तोड़ करके जो है वो रिटेनिंग वॉल में कन्वर्ट किया जाएगा और ये बेसमेंट बिल्कुल जो है वो यूज के लायक हो जाएगा और इसमें पानी जमना, वाटर लॉगिंग का भी समस्या ख़त्म हो जाएगी। तो फिर मिलते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव जानकारी के लिए। नमस्कार, धन्यवाद।